बी थरपी या फिर एपी थरपी ये एक प्रकार की थरपी होती है जिसमें मधुमक्खियों के डंक से आपकी बड़ी से बड़ी बिमारियों को दूर किया जाता है गुटने का दर्द हो, कमर का दर्द हो, नसों की सूजन हो या फिर कैंसर पी थरपी से आप इन बड़ी बिमारियों का भी इलाज कर सकते है कैंसर के थर्ड स्टेज तक बी थरपी का इलाज कारगर साबित हुआ है वोपाल में भी पी थरपी शुरू हो चुकी है जिसकी मदद से अपनी बड़ी से बड़ी बिमारियों को दूर कर सकते है इसकी खास बात तो ये है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है और ये एक प्रमारित इलाज माना जाता है चलिए बात करते हैं एपी थरपी स्पेशलिस्ट मनुच कुमार से इस थरपी के बारे में नमस्कार आपकार ना मैं मनुच कुमार पटल तो जैसा आपने बताया कि ये मद्धुमक्खियों से कैंसर के थर्ट से इस तक ठीक कर सकते है इसकी क्या प्रक्विया है इसमें जो कैंसर का टेटमेंट है ये औस्टेरियन उनिवर्स्टी ने इसके लिए थाड़ स्टेज तक के लिए डॉक्मेंटली प्रूफ किया था कि ये थाड़ स्टेज के आफ कैंसर केन बी ट्रीटेट बाई इस भी थेरपी ये निए बी थेरपी ये मदु मखी के डंग से की जाने वाली चिकिस्ता होती है इसमें मदु मखी के डंग से उस पारण पे इस्टिंग कराया जाता एक एक हपते के अंदर उस पारण पे बार-बार कटाते है तो उसमें क्या है कि वह आहां का खुन का संचार और इसमें 18 प्रकार के अमीनो एसेड्स रहते हैं जो वर्क आउट करते हैं इसमें ब्रेश केंडर और यूड्रेस केंशर पे रिसर्च आया है इसे ठीक होता है बाकि अधर केंशर पे और चल रहा है चिसके अलावा और क्या है इसके बहुत अच्छा मिलता है वहिर को डीडी ते suivre इसके बाद यार कंडिशन में इसमें बहुत अच्छा रिसप wy July मिलता है और लोगों की אס़ीश में रहता है तो करपस सिंड्रोम में इसका बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिलता है करपस टनल सिंड्रोम में साइड इफेक्ट इसके कोई आशेच नहीं है यह natural therapy है इसको आयोविदा के एक्चुली मैं अपने पिताजी का treatment खोज रहा था पहले से मैं करता था और मैंने कुछ वीडियो अमेरिका के देखे थे तो मैंने देखा कि इंडिया में कहा होता है तो मेरे को महरास्ट्रा का मिला और जिनसे में टीटमेंट सीखा हूं उनसे मैंने दो साल treatment सीखा और उसके बाद आज की डेट में यह MP में भुपाल में यह थेरपी स्टार्ट कर रहा हूं चार्जिस इसका बहुत ज्यादा नहीं है 200 रुपीज पर थेरपी का है पर वीक में एक बार एक दिन में थेरपी होती है अगर बहुत सारी पीज एक साथ काटती है तो फिर पेशन को एनफॉलिक लगता है एक या दो भीकी के काटने से अनफॉलिक या कुछ ऐसा नहीं होता है अभी तक लोगों का मैंने टीटमेंट किया है और लगभग इसमें 72 90 और 100 परसंट इसमें रिलिवाया है कुछ ऐसे केसिस मेरे में आये हैं जिनको डॉक्टर ने टोटली रिप्लेस्मेंट के लिए से इल anticipation के कैंशर का एक पेशेंट मैंट में गया थो उससे कफी प्रॉब्लम थी तो जब मैंने स्टिंग दिया तो उसके झो गांट थी ब्रेस केंसार की पूरा डिजौर le हो गई तो दो साल तुन साल बाद में चेक करा रहें रिपोट में कुछ नहीं आता है बाइसीट करा रहें तो भी कुछ नहीं आता है मैंने सुना ताप पाँच वक्त ले लिया मक्षी का डंक तो मेरी ये सब नॉर्मल होगे तो भी बहुत ही अच्छा है तो जेर खाना दवा खाना का उसे लिए ये अच्छा है वम्री वाला डंक मारती है तो नसमे तो वो सब खूल जाती है मुझे प्लू में सुजन आती थी ब्रस करने पर खून भी निकलता था दर्दी नहीं था सुजन रहती थी मैं आप आई ये लगाया बदमाख्री का डंक लगाया तो फरक हो गया अच्छा सा हो गया तो नात नहीं दो डोक्तरी के लिए नात नीकालना पड़ेगा यसा बोला मैं जुला पचोरी दस साल से इतना परिशन थी कि बैट सी ओट भी नहीं सकती थी यहां तक कि मैं दस में लगातार बैट नहीं सकती थी नहीं लेट सकती थी इतना भयानक वला दर्द होता था ना कि तीनों टाइम मुझे पेन के लगा लेना पड़ता था और फे भी वो बंद नहीं होता था डॉक्टर ने मुझे बोला था कि आपको ऑप्रेशन अभी कराना पड़ेगा वरना की स्पैनल प्रॉब्रम बढ़ जाएगी जह आगे चलके उसका भी ऑप्रेशन करना पड़ेगा तो मैं डर रही थी बहुत जी थी महीं ने ट्रैप कंटीमे लिए और आज पांच महीने पांच महीने से कोई भी पेन के लिए यूस नहीं किया आज मैं पटेल लुकाएं से घुटनों में दर्द होने की वज़ए से थेरपी ले रहा था ले रहा हूं आज भी ले रहा हूं तो मुझे छे बार में लगा पचास सी साथ परसेंट आ रहा हूं